आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आसूओं में, आपके मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं इस चोटी सी कहानी की शुरुवात करते हैं मेरे यानी मंजु की आवाज में। हलकु ने आकर स्त्री से कहा, अरे भई वो सहना आया है, लाओ, जो रूपे रखे हैं उसे दे दू, किसी तरह गला तो छूटे इससे। मुन्नी जाडू लगा रही थी, पीछे फिर कर बोली, तीन ही तो रूपे हैं, दे दोगे तो कम्मल कहां से आएगा, माग पूस की रात हार में कैसे गटेगी, उससे कह दो, फसल पर दे देंगे अभी नहीं है। हलको एक शन अनिश्चित दशा में खड़ा रहा, फूस सिर पर आ गया, कम्मल के बिनाहार में रात को वो किसी तरह नहीं जा सकता, मगर सहना मानेगा नहीं, घुड़कियां जमाएगा, गालियां देगा, बला से जाडों में मरेंगे, ये बला तो सिर से टल जाएगी। ये सोचता हुआ, वो अपना भारी भरकम डील लिये हुए, जो उसके नाम को जूट सिद्ध करता था, स्त्री के समीप आ गया, और खुशामत करके बोला, अरे ला दे दे ना, गला तो छूटे इससे, कम्मल के लिए कोई दूसरा उपाय सोचूँगा। इतनी बाकी है, जो किसी तरह चुकने में नहीं आती, मैं कहती हूँ, तुम क्यों नहीं ये खेती छोड़ देते, मर मर के काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो छुट्टी हुई, बाकी चुकाने के लिए ही तो हमारा जनम हुआ है, पेट के लिए मजूरी करो, ऐसी खे है, मगर ये कहने के साथ ही, उसकी तनी हुई बाहें डीली पड़ दे, हलकु के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था, वो मानू एक भीशन जन्तु की भाती उसे घूर रहा था, उसने जाकर आले पर से रुपए निकाले, और लाकर हलकु के हाथ पर रख दिये, फिर बोली, वो भी उसी में जोक दो, उस पर से धौस और, हलकु ने रुपए लिये और इस तरह बाहर चला मानू अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा हूँ, उसने मजूरी से एक एक पैसा काट कपट कर ये तीन रुपए कम्मल के लिए जमा किये थे, वो भी आज निकले जा रहे थ एक एक पग के साथ उसका मस्तक अपनी दीनता के भार से दबा जा रहा था, पूस की अंधेरी रात, आकाश पर तारे भी ठिटूरते हुए मालूम होते थे, हलकु अपने खेत के किनारे, उख के पत्तों की एक छत्री के नीचे, बांस की खटोले पर, अपने पुरानी नीन नहीं आती थी, हलकु ने गुठनियों को गर्दन में चिपकाते हुए कहा, क्यों रे जबरा, जाड़ा लगता है, कहता तो था कि घर में पुवाल पर लेटा रह, यहां क्या लेने आये थे, अब खाओ ठंड, मैं क्या करूँ, जानते थे मैं यहां हल्वा पूरी खान आता हुआ, एक बार जम्हाई लेकर चुप हो गया, उसकी श्वान बुद्धी ने शायद ताड लिया, स्वामी को मेरी कूंकू से नीन नहीं आ रही है, हलकु ने हात निकाल कर जबरा की ठंडी पीट सहलाते हुए कहा, कल से मताना तु मेरे साथ, नहीं तो ठंडे हो जाओ ये रांड पच्छुआ न जाने कहां से बरफ लिये आ रही है, उठों फिर एक चिलम भरू, किसी तरह रात तो कटे, आठ चिलम तो पी चुका, ये है खेती का मजा, और एक एक भगवान ऐसे पड़े हैं, जिनके पास जाड़ा जाए तो गर्मी से घबरा कर भागे, मोटे दूसरा लूटे, हलकु उठा, गड़े में से जरा सी आग निकाल कर चिलम भरी, जबरा भी उठ बैठा, हलकु ने चिलम पीते हुए कहा, पिएगा चिलम, अरे जाड़ा तो क्या जाता है, जरा मन बदल जाता है, जबरा ने उसकी मूँ की ओर प्रियम से छलकती हुई आख उसे देखा, हलकु, आज आज और जाड़ा खाले, कल से मैं यहाँ पुवाल बिचा दूँगा, उसी में गुश कर बैठना, तब जाड़ा ना लगेगा तुझे, जबरा ने अपने पंजे उसकी गुठनियों पर रख दिये, और उसके मूँ के पास अपना मूँ ले गया, हलकु को उसकी गरम सांस लगी, चिलम पीकर हलकु फिर लेटा, और निश्चे करके लेटा कि चाहे कुछ हो, अबकी तो सो जाओंगा, पर एक ही शण में उसके हृदय में कमपन होने लगा, कभी इस करवट लेट था, कभी उस करवट, पर जाड़ा किसी पिशाच की भाती उसकी चाहती को दबाए हुए था, जब किसी तरह न रहा गया, तो उसने जबरा को धीरे से उठाया, और उसका सिर को थपथपा कर उसे अपनी गोद में सुला लिया, कुट्टे की देश से जाने कैसी दुरगंधार ही थी, और वो उसे अपनी गोद में चिप्टाए हुए कि ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था, जो इधर महीनों से उसे ना मिला था, जबरा शायद समझ रहा था, कि यही स्वर्ग है, और हलकु की पवित्र आत्मा में तो उस कुट्टे के प्रती घ्रिना की गंध तक ना थी, अपने किसी अभिन्द मित्र या भाई को भी वो इत नहीं ततपरता से गले लगाता, वो अपनी दीनता से आहत न था, जिसने आज उसे इस दशा को पहुँचा दिया, नहीं, इस अनोखी मैत्री ने जैसे उसकी आत्मा के सब द्वार खोल दिये थे, और उनका एक एक अनुप्रकाश से चमक रहा था, सहसा जबरा ने किसी जा प्री से बाहर आकर भौकने लगा, हलकु ने उसे कई बार चुमकार कर बुलाया, पर वो उसके पास ना आया, हार में चारों तरफ दोड़ दोड़ कर भौकता रहा, एक शन के लिए भी आ जाता, तो तुरंत फिर दोड़ता, करतव्य उसके हृदय में अर्मान की भाती पिलाकर सिर को उसमें छिपा लिया, फिर भी ठंड कम ना हुई, ऐसा जान पड़ता था कि सारा रक्त जम गया है, धमनियों में रक्त की जगह हिम बह रहा है, उसने जुक कर आकाश की ओर देखा, अभी कितनी रात बाकी है, सब्तर्शी अभी आकाश में आधे भी नहीं पत्जर शुरू हो गई थी, बाग में पत्तियों का धेर लगा हुआ था, हलकु ने सोचा, चल कर पत्तियां बटोरूं और उन्हें जला कर खूब तापूं, रात को कोई मुझे पत्तियां बटोरते देख तो समझेगा कि कोई भूत है, कौन जाने कोई जानवर ही छिपा बैठा हो, मगर अब तो बैठे नहीं रहा जाता, उसने पास से अरहर के खेत में जाकर कही पौधे उखाड लिये, और उनका एक जाडू बनाकर हाथ में सुलगता हुआ उपला लिये, बगीचे की तरफ चला, जबरा ने उसे आते देखा तो पास आया और दुम हिलाने जबरा ने कूँ कूँ करके सहमती प्रकट की और आगे आगे बगीचे की ओर चला, बगीचे में खूब अंधेरा चाया हुआ था और अंधकार में निर्दय पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला जाता था, व्रक्षों से ओस की बूंदे टप टप नीचे टपक रही थी एका एक एक जोका मेंधी के फूलों की खुश्बू लिये हुए आया, हलकु ने कहा, कैसी अच्छी महक आई जबरू, तुम्हारी नाक में भी तो सुगंद आ रही है जबरा को कही जमीन पर एक हड़ी-पड़ी मिल गई थी, वो उसे ही चिचोड रहा था हलकु ने आग जमीन पर रख दी और पत्तियां बटोरने लगा जरा देर में पत्तियों का धेर लग गया हाथ चिटूर जाते थे, नंगे पाउँ गले जाते थे और वो पत्तियों का पहाड खड़ा कर रहा था इसी अलाव में वो ठंड को जला कर भस्म कर देगा थोड़ी देर में अलाव जल उठा उसकी लौ उपर वाले व्रक्ष की पत्तियों को चूचू कर भागने लगी उस अस्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल व्रक्ष ऐसे मालूम होते थे मानो उस अतहा अंधकार को अपने सिरों पर संभाले हुए हो अंधकार के उस अनंत सागर में ये प्रकाश एक नौका की समान हिलता मचलता हुआ जान पड़ता था हलकू अलाव के सामने बैठा आग ताप रहा था एक शन में उसने दोहर उतार कर बगल में दबा ली दोनों पाउं फैला लिये मानो ठंड को ललकार रहा हो तेरे जी में जो आय सुकर ठंड की असीम शक्ती पर विजय पाकर वो विजय गर्व को रिदय में छिपा न सकता था उसने जबरा से कहा क्यों जबर अब ठंड नहीं लग रही है जबर ने कूँ कूँ करके मानो कहा अब क्या ठंड लगती ही रहेगी पहले से ये उपाय न सुझा नहीं तो इतनी ठंड की उखाते जबर ने पूछी लाई अच्छा आओ इस अलाओ को कूद कर पार करें देखे कौन निकल जाता है अगर जल गए बच्चा तो मैं दवा ना करूंगा जबर ने उस अगनी राशी की ओर कातर नेत्रों से देखा मुन्नी से कल ना कह देना नहीं तो लड़ाई करेगी ये कहता हुआ वो उच्छला और उस अलाओ के उपर से साफ निकल गया पैरों में जरा लपट लगी पर वो कोई बात न थी जबर आग की गिर्द घूम कर उसके पास आकर खड़ा हुआ हलकू ने कहा चलो चलो इसकी सही नहीं उपर से कूद कर आओ वो फिर कूदा और अलाओ के इस पार आ गया पत्तियां जल चुकी थी बगीचे में फिर से अंधकार छा गया था राख के नीचे कुछ-कुछ आग भी बाकी थी जो हवा का जोका आ जाने पर जरा जाग उठती थी पर एक शण में फिर आखें बंद कर लेती थी हलकू ने फिर से चादर ओड ली और गर्मराग के पास बैठा हुआ एक गीट गुन गुनाने लगा उसके बदन में गर्मी आ गई थी पर जो जो शीत बढ़ती जाती थी उसे आलस से दबाई लेता था जबराजोर से भौक कर खेत की ओर भागा हलकू को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक जुन्ट खेत में आया है शायद नील गायों का जुन्ट था उनके कूदने दौडने की आवाजे जबरा के होते कोई जानवर खेत में नहीं आ सकता नोच ही डाले मुझे जरूर भ्रम हो रहा है कहां अब तो कुछ नहीं सुनाई देता रे मुझे भी कैसा धोका हुआ उसने जोर से आवाज लगाई ए जबरा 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 भौकता रहा उसके पास ना आया फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली अब वो अपने को धोका न दे सका उसे अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था कैसा दंदाया हुआ था इस जाडे पाले में खेत में जाना जानवरों के पीछे दोड़ना बड़ा आस है जान पड़ता वो अपनी जगह से हिला ही नहीं उसने जोर से आवाज लगाई लिहो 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 जबरा फिर भौक उठा जानवर खेत चर रहे थे फसल तैयार है कि ऐसी अच्छी खेती थी पर ये दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश की ये डालते हैं हलको पक्का इरादा करके उठा और दो-तीन कदम चला पर एका-एक हवा का ऐसा थंड़ा चुबने वाला बिच्छु के डंक का सा जोका लगा कि वो फिर बुष्टे हुए अलाव के पास आकर बैठ गया और राख को कुरेद कर अपनी ठंडी दे को गर्माने लगा जबरा अपना गलाप फार डालता था नील गाएं खेत का सफाया किये डालती थी और हलको गरम राख के पास शान्त बैठा हुआ था अकरमन्यता ने रसियों की भाती उसे चारों तरफ से जगड रखा था उसी राख के पास गरम जमीन पर वो चादर ओड कर सो गया सवेरे जब उसकी नीन्द खुले तब चारों तरफ धूप फैल गई थी और मुन्नी कह रही थी क्या आज सोते ही रहोगे यहां आकर रम गए और उधर सारा खेट चौपट हो गया हलकु ने उठकर कहा क्या तु खेट से होकर आ रही है मुन्नी बोली हाँ सारे खेट का सत्यानास हो गया भला ऐसे भी कोई सोता है तुम्हारे यहां मड़िय डालने से क्या हुआ हलकु ने पहाना किया अरे मैं मरते मरते बचा तुझे अपने खेट की पड़ी है पेट में ऐसा धरद हुआ कि मैं ही जानता हूँ दोनों फिर खेट की डांट पर आई देखा सारा खेट रौंधा पड़ा हुआ है और जब्रा मड़िया के नीचे चित लेटा है मानों उसमें प्राण ही न हो दोनों खेट की दशा देख रहे थे मुन्नी के मुख पर तो उदासी चाई थी पर हलकु प्रसन था मुन्नी ने चिंतित होकर कहा अब मुजूरी करके माल गुजारी भरनी पड़ेगी हलकु ने प्रसन मुख से कहा रात को ठंड में यहां सोना तो न पड़ेगा तो दोस्तों आशा करती हूँ ये चोटी सी कहानी आपको पसंद जरूराई होगी एक चोटे से किसान की कहानी है जो बेहत गरीबी में भी किसानी करके अपना पेट पालता है लेकिन अंत में उसके पास क्या बचता है लगान, कर, उधारी, सब कुछ चुकाने के बाद में खाने के लाले ही पड़ जाते हैं और ऐसे में भी जो तीने एक रुपए उसने अपनी कंबल खरीदने के लिए बचा रखे थे वो भी किसी उधार मांगने वाले को चुकता करके अपने लिए कंबल तक न खरीद पाया जब कंबल नहीं तो रात को ठंड में खेत में कैसे लेटे और अलाव तापने के लिए जब वो खेत से थोड़ा सा दूर जाके बैट किया तो उसका हरिदय इतना चंचल हो गया कि फिर वापस अपने खेत की तरफ आने का उसका मन ही न किया उसे कई बार अंदेशा भी हुआ कि नील गाएं शायद मेरा खेत चर रही है लेकिन फिर भी उसने उस स्थान से ना हिलने का ही फैसला लिया इतनी जाड़े की ठंड में बिचारा गरीब आदमी अपनी जगए छोड़कर दो-तीन कदम खिसका ही था कि वापस अपनी जगए आकर बैठ गया उसकी नियत ने तो जवाब दे दिया था इधर नील गाउय ने सारा का सारा खेत साफ कर दिया लेकिन सुबह पतनी के डांटने पर भी हलकु को एक ही बात की तसली थी कि अब कम से कम उसे इस जाड़े में इस खेत में आके नहीं सोना पड़ेगा तो दोस्तों कहानी के बारे में अपनी राय कॉमेंट्स के जरीय मुझसे शेयर कीजेगा जल्दी ही एक नई कहानी लेकर आपके सामने फिर से प्रस्तुत होंगी तब तक के लिए आप अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए खुश रहिए और स्वस्त रहिए और जल्दी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे नमस्कार